धर्मी जीवन की सात जरूरी आदतें मसीहियों के लिए। चार्ल्स स्टैनली अमेरिका के एक बुजुर्ग प्रचारक हैं, जिनका एक संदेश मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूं। तो सबसे पहले मैं यहाँ आपको आदत यानी हैबिट का अर्थ बताता हूं। हमारी कोई भी क्रिया या हमारा कोई भी व्यवहार आदत का बन जाती है। जब हम कोई भी एक कार्य सोच समझकर अपनी इच्छा से करते हैं, ये मानकर कि ये ठीक है, और उसके बाद फिर उस काम को हम दोबारा करते हैं, फिर तीसरी बार करते हैं, फिर चौथी बार करते हैं, और हर बार उसमें हमारी इच्छा, हमारी बुद्धि शामिल होती है और हमें लगता है कि ये काम ठीक है, तो वो अपने आप हमारी आदत बन जाती है। इट बिकम्स अ हैबिट. तब क्या होता है, हम अचेतन अवस्था में भी उस काम को अपने आप करते हैं। उदाहरण के लिए, जैसे बचपन से लेकर जब मैं बड़ा हो रहा था, तो हमारी जो अवस्था थी, हम निम्न मध्यम वर्ग से थे, पैसों की अक्सर कमी रहती थी घर पे। तो मेरी मम्मी ने मुझे बचपन से ट्रेन किया था कि बेटा जब भी रूम से बाहर निकलो उसी टाइम लाइट को ऑफ कर दो, क्योंकि बिजली का खर्चा बच जाता है। तो ये मेरे दिमाग में बैठ गई थी और मुझे ये ठीक लगती थी। तो मैं जब भी कमरे से बाहर निकलता था सबसे पहले लाइट ऑफ कर देता था। तो वो करते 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 वो मेरी आदत बन गई जो आज तक है। आज हम बिजली का बिल आराम से दे देते हैं, लेकिन आदत नहीं गई है मेरी। तो मैं अपने परिवार में सबको सिखाता रहता हूँ, अपने बच्चों को भी, अपनी पत्नी को भी, कि भाई जैसे ही रूम से निकलो लाइट बंद कर दो। तो मेरी आदत यह है कि मैं एक मिनट के लिए भी निकलता हूँ तो लाइट बंद कर देता हूँ, वापस आता हूँ तो फिर ऑन करता हूँ। लेकिन मेरी पत्नी और मेरे बच्चे इतनी गंभीरता से नहीं लेते इस बात को, तो अक्सर मैं घर में घूम घूम कर जहाँ पर भी लाइट जल रही होती है बंद करता रहता हूँ। तो वो मेरी एक आदत बन चुकी है। और ऐसे ही आपकी भी कुछ आदतें होंगी जिसके लिए आपको अब बहुत ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता, अपने आप आप करते हैं। तो ऐसी ही सात ज़रूरी आदतें हैं जो मसीहियों के जीवन में अपने आप होनी चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं धर्मी जीवन की। धर्मी जीवन क्या होता है? Godly life. Godly life अर्थात धर्मी जीवन का अर्थ होता है जब एक मसीही अपने स्वार्थी शारीरिक जीवन से या भोग विलास के पापों से स्वयं को संतुष्ट करना बंद कर देता है और अपना जीवन पूर्ण रूप से परमेश्वर को समर्पित करके उसकी इच्छा पर चलते हुए संतुष्टि पाना सीख जाता है, तब वो धर्मी जीवन होता है, गॉडली लाइफ। तो हम क्या करते हैं, परमेश्वर की आज्ञाओं पर चलते हुए उसके वचन के आधार पर पवित्र आत्मा की अगुवाई में एक पवित्र जीवन जीना शुरू कर देते हैं, अ सैंक्टिफाइड लाइफ। उसका मतलब ये नहीं है कि हम सिद्ध हो जाते हैं और हमसे कोई गलती नहीं होती या कोई पाप नहीं होता, हो जाते हैं कभी-कभी, लेकिन हम परमेश्वर की आवाज़ सुनकर वापस सही रास्ते पे आ जाते हैं और हमारे जीवन से पाप कम होने लगते हैं, धीरे-धीरे निकलने लगते हैं, क्योंकि हमने अपना पूरा जीवन फिर यीशु को दे दिया होता है जो परमेश्वर है।
तो कैसे हम ये धर्मी जीवन जी सकते हैं? इन सात आदतों के जीवन में होने से जो मैं आपको अभी बताने जा रहा हूं, उनसे हम धर्मी जीवन जी सकते हैं। तो कौन सी हैं वे सात आदतें जो हर मसीह के जीवन में होने चाहिए? मतलब सात ऐसे व्यवहार जो हर मसीह के जीवन का हिस्सा होना चाहिए, जो हर समय उस मसीह के जीवन से झलकता रहे। पहला, प्रार्थना से भरा जीवन, अ लाइफ ऑफ प्रेयर। मरकुस एक पैंतीस में, और भोर को दिन निकलने से बहुत पहले यीशु उठकर निकला और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्थना करने लगा। तब शमौन और उसके साथी उसकी खोज में गए। जब यीशु मिला तो उससे कहा कि सब लोग तुझे ढूंढ रहे हैं। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे फरवरी के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी फरवरी का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में फरवरी के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे वेबसाइट के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।